आवश्यकता होती।
नमस्कार, इस विशेष बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ भावना नैयर और मेरे साथ है मेरी सहयोगी मनीषा, जो आप तक सांकेतिक भाषा में खबरें प्रस्तुत करेंगी। शुरुआत करते हैं सुबह की सुर्खियों के साथ। विश्व विजेता के स्वागत में उमड़ी मुंबई, वानखेड़े स्टेडियम में हुआ जोरदार जश्न। इमोशनल हुए खिलाड़ी विराट कोहली ने कहा, रोहित शर्मा को पहली बार देखा इतना भावुक। हाथरस भगदड़ हादसे में सत्संग के छह आयोजक गिरफ्तार, मुख्य आरोपी अब तक फरार। नेता विपक्ष राहुल गांधी हाथरस के दौरे पर। अगले चार से पांच दिन के लिए पश्चिम और पूर्वोत्तर भारत में भारी बारिश का रेड अलर्ट। असम और अरुणाचल प्रदेश में बाढ़ की स्थिति गंभीर। मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में अरविंद केजरीवाल की जमानत अर्जी पर होगी हाईकोर्ट में सुनवाई। बारह जुलाई तक न्यायिक हिरासत में हैं केजरीवाल। और अंतर्राष्ट्रीय खबरों में ब्रिटेन में आम चुनाव के बाद मतगणना जारी, विपक्षी लेबर पार्टी को भारी बढ़त। अब तक घोषित चौदह में से तेरह सीट पर किया कब्जा। सुनक की कंजर्वेटिव पार्टी को बड़ा झटका। अब खबरें विस्तार से। सत्रह साल बाद टी ट्वेंटी का विश्व चैंपियन बनी भारतीय क्रिकेट टीम का मुंबई पहुंचने में जोरदार स्वागत किया गया। मुंबई में विश्व विजेता भारतीय टीम के विजयी मार्च का आयोजन किया गया। परेड के दौरान मरीन ड्राइव पर क्रिकेट प्रेमियों का जन सैलाब नजर आया। हजारों की तादाद में फैंस मरीन ड्राइव पर विश्व विजेता टीम की एक झलक पाने के लिए एकत्रित हुए। इसके बाद वानखेड़े स्टेडियम में बीसीसीआई द्वारा खिलाड़ियों को सम्मानित किया गया। बीसीसीआई ने इंडिया को उनकी इस उपलब्धि के लिए 125 करोड़ की पुरस्कार राशि दी। इस मौके पर विराट कोहली ने कहा कि रोहित शर्मा को पहली बार इतना भावुक देखा है। हाथरस सत्संग हादसे में पुलिस ने अब तक छह लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। इनमें चार पुरुष और दो महिलाएं शामिल हैं। वहीं मुख्य आरोपी की तलाश में उत्तर प्रदेश समेत बाहरी राज्यों में भी छापे मारे जा रहे हैं।
मुख्य आरोपी प्रकाश मधुकर पर एक लाख का इनाम घोषित किया गया है। पुलिस के अनुसार सेवादारों ने भीड़ को रोकने की कोशिश नहीं की और पुलिस के साथ सहयोग भी नहीं किया। सेवादारों के खिलाफ भी कार्रवाई की जा रही है। इस बीच सभी 121 मृतकों के शवों की पहचान कर ली गई है और उन्हें उनके परिवारों को सौंप दिया गया है। बुधवार तक तीन शव अज्ञात थे, उनमें से दो की पहचान देर रात की गई और एक परिवार ने वीडियो कॉल पर अलीगढ़ अस्पताल में एक शव की पहचान की है। मानसून की बारिश के कारण तमाम राज्यों में झमाझम बारिश हो रही है। वहीं कुछ राज्य ऐसे भी हैं जहां पर भारी बारिश के साथ बाढ़ के हालात गंभीर हैं। मौसम विभाग ने पहाड़ी इलाकों के साथ ही समुद्री इलाके में लोगों को नदियों और झरनों से दूर रहने की सलाह दी है। दिल्ली की बात करें तो आईएमडी ने अगले चार से पाँच दिन तक दिल्ली में भारी बारिश का पूर्वानुमान जताया है। साथ ही पाँच और छह जुलाई को जम्मू कश्मीर, लद्दाख में भारी बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग ने अगले दो दिन तक यूपी में बारिश का अलर्ट जारी किया है। यूपी में कुछ जिलों में भारी बारिश, आंधी के साथ वज्रपात को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है। वहीं उत्तराखंड के कई इलाकों में बारिश का रेड अलर्ट जारी किया गया है, जिसके चलते उत्तराखंड के पाँच जिलों में छुट्टी घोषित कर दी गई है। भारी बारिश की वजह से उत्तराखंड में लैंडस्लाइड और बाढ़ जैसे हालात हैं। अगले चार से पाँच दिन के लिए पश्चिम और पूर्वोत्तर भारत में बहुत तेज बारिश का रेड अलर्ट है। साथ ही अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर सहित पूर्वोत्तर भारत के राज्यों, उप हिमालय, पश्चिम बंगाल और सिक्किम में भी भारी बारिश का अनुमान है। असम में बाढ़ से हाल बेहाल है। असम के कई क्षेत्रों में ब्रह्मपुत्र नदी के साथ ही दूसरी कई नदियाँ खतरे के निशान से ऊपर बह रही हैं। उनतीस जिलों के 2800 गांवों में 21 लाख से ज्यादा लोग बाढ़ से प्रभावित हुए हैं। अकेले मोरीगांव जिले में बाढ़ की स्थिति गंभीर बनी हुई है और हजारों लोग प्रभावित हुए हैं। जिला प्रशासन के मुताबिक जिले के एक सौ चौरानवे गाँव जलमग्न हो गए हैं। असम राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के अनुसार असम में बाढ़ से मरने वालों की संख्या बढ़कर बावन हो गई है। लगभग 12,000 ग्रामीण जिला प्रशासन द्वारा स्थापित राहत शिविरों, राहत वितरण केंद्रों और सड़कों, स्कूल भवनों, ऊँची भूमि पर शरण ले रहे हैं। प्रशासन ने बाढ़ प्रभावित इलाकों में 10 मेडिकल टीमें तैनात की हैं। बाढ़ के पानी से उनका घरेलू सामान, धान, चावल, फसलें बर्बाद हो गई हैं।
दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की जमानत याचिका पर आज हाईकोर्ट में सुनवाई होगी। केजरीवाल फिलहाल 12 जुलाई तक न्यायिक हिरासत में हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री शराब नीति से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में पहले से ही तिहाड़ जेल में बंद हैं। केजरीवाल ने अपनी जमानत के लिए 3 जुलाई को याचिका दायर की थी। केजरीवाल ने सीबीआई केस में अपनी गिरफ्तारी और 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भेजे जाने के फैसले को भी हाई कोर्ट में चुनौती दी थी। इस मामले में जस्टिस नीना बंसल ने 2 जुलाई को सुनवाई की और सीबीआई को नोटिस जारी कर 7 दिन में जवाब दाखिल करने को कहा है। मामले की अगली सुनवाई 17 जुलाई को होगी। आपको बता दें कि केजरीवाल पर दो मामले दर्ज हैं। पहला ईडी का, जिसमें उनके खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का केस दर्ज किया गया है। ईडी ने केजरीवाल को 21 मार्च को गिरफ्तार किया था। दूसरा सीबीआई का, जिसे शराब नीति में भ्रष्टाचार को लेकर दर्ज किया गया है। इस केस में 26 जून को केजरीवाल को दोबारा गिरफ्तार किया गया। यह केस दिल्ली एलजी वीके सक्सेना की शिकायत पर दर्ज हुआ था। दोनों मामले अलग-अलग दर्ज किए गए हैं, इसलिए इनमें गिरफ्तारी भी अलग-अलग हुई है। लोअर कोर्ट ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में 20 जून को उन्हें जमानत दे दी थी। अंतर्राष्ट्रीय खबरों में ब्रिटेन में हुए आम चुनाव के बाद मतगणना जारी है। शुरुआती परिणामों में सत्ताधारी कंजर्वेटिव पार्टी को बड़ा झटका लगा है। अब तक घोषित नतीजों में विपक्षी लेबर पार्टी काफी आगे चल रही है। उसने अब तक 25 सीटें जीत ली हैं, जबकि कंजर्वेटिव पार्टी को अभी तक केवल एक सीट मिली है। एक सीट लिबरल डेमोक्रेट्स के खाते में दो आ, सीट आई हैं। 650 सदस्यों वाली संसद में किसी भी दल को बहुमत के लिए 326 सीटों की जरूरत है। वहीं मतदान संपन्न होने के फौरन बाद जारी एग्जिट पोल में भी लेबर पार्टी की बड़ी जीत की भविष्यवाणी की गई है। इन सर्वेक्षणों में लेबर पार्टी को 410, कंजर्वेटिव पार्टी को 131 और लिबरल डेमोक्रेट्स को 61, जबकि रिफॉर्म यूके को 13 सीटें मिलने का अनुमान जताया गया है। बाकी सीटें अन्य के खाते में जाने की भविष्यवाणी की गई है। परिणामों में लेबर पार्टी की बढ़त बरकरार रही और एग्जिट पोल सही साबित हुए तो पार्टी के नेता कीर स्टार्मर ब्रिटेन के अगले प्रधानमंत्री होंगे। एग्जिट पोल सामने आते ही कीर स्टार्मर ने उनकी पार्टी पर विश्वास जताने के लिए मतदाताओं का आभार जताया। वहीं कंजर्वेटिव पार्टी के नेताओं ने इसे अपनी पार्टी के लिए मुश्किल घड़ी करार दिया। इसी के साथ इस विशेष बुलेटिन में इतना ही। मुझे और मेरी सहयोगी मनीषा के साथ फिलहाल के लिए DDNews की टीम को दीजिए अनुमति। खबरों का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा। नमस्कार।